नमस्कार, DRV NEWS में आप सभी का स्वागत है। कोविड के बढ़ते हुए मामलों को देखते हुए चुनाव आयोग ने यूपी सहित पांच अन्य राज्यों में विधानसभा चुनाव के समय से होने के निर्देश दे दिए हैं। मुख्य चुनाव आयुक्त सुशील चंद्रा ने बताया है कि 14 मई 2022 में यूपी विधानसभा का कार्यकाल समाप्त हो रहा है, जिसके चलते सभी राजनीतिक दल समय पर चुनाव होने की मांग कर रहे हैं। इसके लिए चुनाव प्रचार से लेकर पोलिंग बूथ तक कोविड प्रोटोकॉल का पालन किया जाएगा। इसके साथ ही उन्होंने ये भी बताया है कि इस बार चुनाव का समय, मतदान का समय जो है बढ़ा दिया गया है, जो कि पहले 8 बजे से लेकर शाम 5 बजे तक हुआ करता था, पर इस बार जनता सुबह 8 बजे से लेकर शाम 6 बजे तक मतदान दे सकेगी। चुनाव आयुक्त ने यह भी बताया अपने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कि कुछ राजनीतिक दलों ने उनसे अपील की है कि चुनाव प्रचार में हो रही सभाओं, रैलियों की संख्याओं को भी सीमित किया जाए। आयोग ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में चुनाव के दौरान cVIGIL App के प्रयोग पर भी बल दिया है। उन्होंने कहा कि इस ऐप के प्रयोग से चुनाव में हो रही धांधली की शिकायत आप इस ऐप के माध्यम से अपनी शिकायत आप दर्ज करवा सकते हैं चुनाव आयोग को। इस ऐप को चुनाव आयोग ने तीन साल पहले 2019 में लॉन्च किया था। इस ऐप की सहायता से वोटर्स चुनावी आचार संहिता के उल्लंघन की जानकारी चुनाव आयोग को दे सकते हैं। इस ऐप को डाउनलोड करने के लिए आपके पास स्मार्टफोन का होना अति आवश्यक है। पिछले तीन सालों से चुनाव आयोग इस ऐप का प्रयोग हर चुनाव में कर रहा है। आइए अब हम आपको बताते हैं कि इस ऐप के माध्यम से किस तरह से चुनाव में पारदर्शिता रखी जा सकती है। जिस राज्य में चुनाव को लेकर आचार संहिता लागू हो जाती है, वहां के लोग इस ऐप का इस्तेमाल कर सकते हैं। चुनाव आयोग के मुताबिक चुनाव तारीखों का ऐलान होने के बाद से वोटिंग खत्म होने तक कोई भी व्यक्ति अपनी शिकायत cVIGIL App के जरिए चुनाव आयोग को भेज सकता है। आचार संहिता के दौरान नेताओं की तरफ से किसी भी तरह के गैरकानूनी दस्तावेज बांटने, भ्रष्टाचार और विवादित बयानों की शिकायत इस ऐप के जरिए कर सकते हैं। cVIGIL App पर शिकायतकर्ता जो भी वीडियो या फोटो अपलोड करेंगे वो पाँच मिनट के अंदर स्थानीय चुनाव अधिकारी के पास चला जाएगा। शिकायत सही है तब 100 मिनट के अंदर ही उस समस्या का समाधान किया जाएगा। मई 2019 में कर्नाटक विधानसभा चुनाव के दौरान इस ऐप का इस्तेमाल पहली बार किया गया था। उसके बाद से लगातार ऐप का इस्तेमाल चुनावों में किया जा रहा है।
जो लोग cVIGIL App से किसी की शिकायत करना चाहते हैं उन्हें इस ऐप को इंस्टॉल करना होगा। ऐप इंस्टॉल होने के बाद आपको रजिस्ट्रेशन कराना होगा। इसके लिए शिकायतकर्ता को नाम, पता, राज्य, जिला, विधानसभा और पिन कोड की जानकारी देनी होगी। इतना भरने के बाद आपके पास ओटीपी आएगा जो कि इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की तरफ से भेजा जाएगा वेरिफिकेशन के लिए। अब शिकायत करने के लिए फोटो या कैमरे को सेलेक्ट करें। शिकायतकर्ता दो मिनट तक का वीडियो ऐप पर अपलोड कर सकता है। फोटो और वीडियो से जुड़ी डिटेल के लिए एक बॉक्स भी मिलता है जहां उसके बारे में लिखा जा सकता है। चुनाव आयोग के मुताबिक जब ऐप पर आप फोटो या वीडियो अपलोड करते हैं तो उससे शिकायतकर्ता के लोकेशन का भी पता चल जाता है। ऐप पर फोटो या वीडियो अपलोड होने के तुरंत बाद यूजर्स को एक यूनिक आईडी प्रोवाइड की जाती है, दी जाती है, जिसके माध्यम से वो अपना फॉलोअप ट्रैक मोबाइल पर देख सकते हैं। इतना ही नहीं, आप इस ऐप पर पहले से रिकॉर्ड किए हुए फ़ोटो या वीडियो अपलोड नहीं कर सकते हैं। ऐप के माध्यम से जो भी फ़ोटो या वीडियो आप अपलोड करते हैं, रिकॉर्ड करते हैं, वो आपके गैलरी में भी सेव नहीं होते हैं। आप सिर्फ चुनाव में हिस्सा न लें, बल्कि इस चुनावी प्रक्रिया में अपना पूरा योगदान दें, एक जिम्मेदार नागरिक बनें। फिलहाल के लिए इतना ही। चलते चलते चैनल को लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। खबरों का सिलसिला यूं ही जारी रहेगा। फिलहाल मुझे और मेरी पूरी टीम को दीजिए इजाज़त। जय हिंद।